नमस्कार आप देख रहे हैं लुकमीरिया बरसात ने दिल्ली वालों को गर्मी से जरूर कुछ रहत दिलाई है पर बारिस के साइड एफेक्ट भी आने शुरू हो गए है दिल्ली में द्वार का इलाके में में रोड पर चलती हुई एक कार जमीन में धर्ज गई इस हाथ्चे में कार सवार यूवक ने बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाई बताया जा रहा है कि यह आईटेन कार दिल्ली पुलिस के एक जवान की है जो अपने एक दोस्ट से मिलकर द्वार का सेक्टर 18 के अतुले चौक से गुजर रहा था उसी समय में रोट की सड़क धस गई और चलती हुई कार जमीन में अंदर घुसती चली गई कार चालक दिल्ली पुलिस के जवान ने बताया कि वो आराम से में रोट से गुजर रहा था और उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि अचानक चलती हुई कार जमीन में घुस जाएगी इस हाथ से की सूचना पुलिस को दी गई और तुरंती मों के पर पहुँचकर ट्राफिक पुलिस ने क्रेन की मदद से कार बाहर निकाल ली और नई खबरों के लिए देखते रहे ये लुक मीडिया एक मिनिट हमारे साथ